हाँ जी दोस्तों, कैसे हो आप सभी? दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल EXAM NEWS में आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं एचएससी BREAKING NEWS। दोस्तों, भर्ती पूरी होने से पहले ही केस हो गया है भर्ती पर। दोस्तों, ये आपकी किस डिपार्टमेंट की भर्ती है, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। बस हमारी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो प्लीज़ हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट कर दें। दोस्तों, साथ के साथ बेल आइकॉन वाला बटन भी प्रेस कर दें ताकि भविष्य में हम कोई वीडियो अपलोड करें उसका सीधा नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, इस भर्ती के बारे में पूरी जानकारी देंगे आप सभी को। उससे पहले भर्तियों की ये आखिरी तारीख देख लीजिए, जो एचएससी ने आपकी जो ये भर्ती निकाली है, कौन सी भर्ती के लिए लास्ट डेट कौन सी है, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है बताना। हो सकता है किसी भाई को पता नहीं हो कि जो आपकी लास्ट डेट है कब की है और वो फॉर्म फिल नहीं कर पाए और उसे बाद में पछताना पड़े। दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये आपकी जो क्लर्क की जो भर्ती निकाली है इसके लिए आठ जुलाई है, ग्राम सचिव के लिए तीन जुलाई है, कैनाल पटवारी के लिए दो जुलाई है और सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल के लिए छब्बीस जून है, जिसके लिए आज लास्ट डेट है। आप अपने फॉर्म फिल कर दें, कहीं बाद में आपको मौका नहीं मिले। और दोस्तों, ये आपकी जो जूनियर इंजीनियर के जो पद हैं इसके लिए चार जुलाई है। दोस्तों, साथ के साथ मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ, अगर आप फॉर्म फिल कर रहे हैं तो कांस्टेबल के लिए या एसआई के लिए आपकी जो चालान फीस है वो आपके अकाउंट से कट भी रही है और पैसे भी कट रहे हैं आपके अकाउंट से, लेकिन जो उसकी जो ट्रांजैक्शन आईडी है शो होने के बाद वो फेल हो रही है। एक प्रकार से आपकी फ़ीस सबमिट नहीं हो पा रही है और आपके खाते से पैसे बिल्कुल कट रहे हैं। चिंता वाली कोई बात नहीं है, इसके लिए एचएससी बाद में समाधान निकाल देगा और आपका फॉर्म फिल हो जाएगा। आप पहले अपने जो कागज़ हैं, अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपलोड कर दीजिए, फीस वो बाद में कटेगी आपकी, कहीं आप बाद में पछताएँ। दोस्तों, बात करते हैं आपकी जो ये भर्ती है, किस भर्ती पर केस हुआ उसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। ग्रुप सी और डी की भर्तियों में जो आपके तीन प्रतिशत खेल कोटा न देने पर हरियाणा सरकार को फटकार। दोस्तों, ये पेपर की न्यूज़ है और मैं आपको पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट की जो साइट है उससे मैंने नोटिस डाउनलोड किया है, वो भी आपको दिखा देंगे किसने केस किया है, केस नंबर क्या है, सब कुछ मिल जाएगा आपको इस वीडियो में। आप बस वीडियो एंड तक देखना, संपूर्ण जानकारी आपको मिल जाएगी। दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हरियाणा पुलिस में ग्रुप सी के चौंसठ से पदों की भर्ती में खेल कोटे का आरक्षण न देने पर पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने हरियाणा सरकार और हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग को फटकार लगाई है। साथ ही दोनों को नोटिस जारी कर जवाब दाखिल करने के आदेश दिए हैं। याचिका दाखिल करते हुए सुमित, सुमित नाम के लड़के हैं, उन्होंने याचिका दायर की है।
और अन्य ने हाई कोर्ट को बताया कि हरियाणा सरकार ने 30 अप्रैल 2019 को एक नोटिफिकेशन जारी कर ग्रुप सी और डी की भर्तियों में तीन प्रतिशत खेल कोटे का आरक्षण दिया था। दोस्तों, सीधी सी बात है 30 अप्रैल 2019 को सरकार ने तीन परसेंट आरक्षण देने की बात कही थी ग्रुप सी और डी की भर्ती में। लेकिन जो ये आपकी हरियाणा पुलिस की जो ये भर्ती निकली है 9 जून का जिसका नोटिस आया था, उसमें स्पोर्ट्स कोटे की कोई वैकेंसी नहीं है, तीन परसेंट कोई कोटा नहीं दिया गया है। उसकी वजह से ये सुमित नाम के जो लड़का है और इसके जो साथी हैं, उन्होंने हरियाणा सरकार और एचएससी पर केस कर दिया है और जो आपका हाई कोर्ट है उसने जवाब मांगा है। उसके लिए हम आपको बताना चाहते हैं, उसके लिए जो नेक्स्ट डेट है वो कब की दी गई है, एक बार वो देख लीजिए आप। जैसे ही आप हरियाणा हाई कोर्ट की साइट पर जाएंगे, वहाँ आपको केस टाइप करना, केस नंबर डालना है और ईयर डालना है। हम आपको बताना चाहते हैं जो आपका केस नंबर है सत्रह एक सौ सैंतीस है और आपका जो सन 2019 है, सुमित वर्सेज HSC. ये एडवोकेट हैं, सौरभ हैं, संकल्प एडवोकेट हैं और सी और डी भर्ती से संबंधित केस है स्पोर्ट्स के लिए। और इसकी जो नेक्स्ट डेट है आठ सात दो हज़ार उन्नीस है। सरकार को अर्जेंट में जवाब देना है आठ सात दो हज़ार उन्नीस को। इसकी जो नेक्स्ट डेट है ये इसकी डेट दे रखी है। दोस्तों, ये कल का नोटिस है, देख लीजिए पच्चीस छः दो हज़ार उन्नीस। दोस्तों, अगर मान लीजिए ये केस आपका जिस कैंडिडेट ने केस किया है स्पोर्ट्स वाले के हक में आ गया, तो हो सकता है एचएससी फिर से फॉर्म निकाले, आपके फिर से फॉर्म भरे जाएं, दो या चार दिन के लिए फिर से री ऐड हो सकती है ये आपकी जो ये भर्ती है। दोस्तों, मुझे वैसे लगता नहीं है ये री ऐड होगी, सरकार कुछ ना कुछ समाधान निकालेगी बिल्कुल। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ बस हमारी आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट कर दें। दोस्तों, वीडियो देखने का सभी का दिल से धन्यवाद।